चलिए आज बनाते हैं एक बहुत ही tasty sandwich जिसे आप व्रत में भी खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा tasty बनेगा, हेल्दी भी है और बहुत कम ऑयल से हम इसे बनाकर तैयार कर लेंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं Diksha, welcome to my channel easy and tasty. तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने एक कप साबूदाना को पंद्रह बीस मिनट के लिए भिगो दिया था। अब हम इसे एक बड़े बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे क्योंकि साबूदाना फूल कर बिल्कुल डबल हो जाता है। साथ में मैंने दो या तीन उबले हुए आलू थे, उनको अच्छे से ग्रेट कर लिया। ग्रेट कर लेंगे तो मुंह में दाने आने की वो नहीं रहेगी, यानी छोटे छोटे आलू के जो टुकड़े आते हैं। वैसे आप चाहें तो इसे हाथ से भी फोड़ सकते हैं। अब आधी कटोरी के लगभग मैंने इसमें मूंगफली अच्छे से भूनकर और दरदरा पीस लिया था, वो डाल देंगे। एक चम्मच हरी मिर्च बारीक काट के डाल देंगे और एक चम्मच अदरक हम इसके अंदर बारीक चॉप करके डाल देंगे। सारी चीज़ें डालने के बाद अब हम इसके अंदर डालेंगे सौ ग्राम के लगभग पनीर। पनीर से बहुत ज़्यादा tasty और हेल्दी तो बनेगा ही, और ये एक ऐसा sandwich है जिसे हम बिना ब्रेड के बनाएंगे, साथ में व्रत में भी आप इसे खा सकते हैं। खूब सारा हरा धनिया डाल देंगे। अब डाला मैंने इसमें एक चम्मच व्रत वाला नमक, आधा चम्मच हम जीरा डाल देंगे और आधा चम्मच ही काली मिर्च का पाउडर। साथ में एक चम्मच मैंने इसके अंदर अमचूर पाउडर डाल दिया है ताकि हमारा बहुत अच्छा चटपटा सा जो है हमारा sandwich बनके तैयार होगा। इस sandwich की खास बात क्या है, इसे आप व्रत के दौरान भी खा सकते हैं। सारे मैंने उन्हीं मसाले का इस्तेमाल किया जो कि हम व्रत के अंदर खा सकते हैं और फटाफट से बन भी जाएगा। तो अब आने वाले व्रत जो हैं, गणेश चतुर्थी का होगा या नवरात्रि के, तो उस दौरान आप इस sandwich को बना सकते हैं और एक हेल्दी और tasty ऑप्शन पे जा सकते हैं। और दूसरी बात, आलू और साबूदाने से बनाएं तो आपको काफ़ी देर तक फीलिंग फुल की जो है वो फीलिंग रहेगी और पेट जो है भरा हुआ रहेगा, जिससे कि आपको बार बार खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और मन भी नहीं ललचाएगा। समझ गए ना आप मैं आपको क्या कहना चाह रही हूँ? क्योंकि व्रत रखते हैं तो बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें जो हैं दिमाग में आती रहती हैं खाने की, और शाम का इंतज़ार करते रहते हैं ताकि जल्दी से व्रत ख़त्म हो और हम सब चीज़ें खा सकें। ही नाश्ते में एक sandwich ही वाला खा लेंगे ना तो आपका कम से कम सात आठ घंटे आराम से निकल जाएंगे। इतना tasty और हेल्दी है। आप sandwich मेकर लेंगे, उसमें अच्छे से ऑयल या घी या मक्खन, मक्खन तो वैसे व्रत में खाते नहीं हैं, घी खा लेते हैं या ऑयल, तो वो आप लगा लें, कोई भी रिफाइंड ऑयल। इस तरह से एक बड़ा सा पेड़ा बनाएंगे और उसको फैला देंगे। अब मैंने इसको थोड़ा सा ऐसा रखा है जिसका हम एक डो की फॉर्म बना सकते हैं। रीज़न ये कि अगर आपके पास इस तरह का सैंडविच मेकर ना हो ना, तो आप इसे इस तरह गोल गोल पेड़े बना के सेम तरह से तवे पे भी सेक सकते हैं। लेकिन मैं आज आपको कुछ सेक कर नहीं दिखा सकती हूँ। उसका रीज़न ये क्योंकि रसोई में काम चल रहा है, यानी गणेश चतुर्थी की और छठ है कृष्ण जी की, उसकी तैयारियां चल रही हैं, तो मुझे रसोई में परमिशन नहीं है आज एंटर होने की। उन्होंने कहा अपना जो करना है वो बाहर ही करो, तो इस वजह से अब मैं इसको बाहर ही बना रही हूँ। हाँ, वो मुझे सेक कर दे देंगे, इतनी वो मेरी हेल्प कर देंगे, यानी कि वो मतलब मेरी मम्मी।
अब थोड़ा थोड़ा हम पनीर का टुकड़ा रखेंगे, दो टमाटर, एक चुटकी नमक छिड़क देंगे, थोड़ी सी काली मिर्च ताकि ये खूब चटपटा बने। अब ऐसे ही दूसरा जो हमने एक और बड़ा सा पेड़ा लेंगे और उसे ऊपर से इस तरह से सेट कर देंगे। बस हमारा सैंडविच जो है वो सिकने के लिए तैयार है। हम इसे अलट पलट के, ये मेरे को मम्मी ने सेक के दे दिया है, दो तीन बार इधर से उधर कर कर के घी लगा के अच्छे से सेक के दिया है, लेकिन फिर भी उनको जल्दबाजी थी। इतनी देर मैंने क्या किया, एक और सैंडविच तैयार कर लिया। इस तरह बीच में भी कट वाला सैंडविच मेकर आता है। इस तरह से आप अगर बनाना चाहें तो ऐसे दोनों से फैला दीजिए। और ये पेड़ा इस तरह से बना हुआ है जो हमने डो बनाया है कि अगर आपके पास किसी भी तरह का सैंडविच मेकर ना हो ना तो भी आप आराम से इसे गैस के ऊपर तवे पे सेक सकते हैं। कभी ना कभी मैं आपको इस तरह से सेक कर भी ज़रूर दिखाऊंगी, क्योंकि रेसिपी तो रोज़ बनाती रहूँगी और आपके सामने लाती रहूँगी। उम्मीद है आप सबको वीडियो अच्छी लग रही होगी और अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें। ये देखिए अब और सोने पे सुहागा, लाइट और चली गई। जो मेरा इतना सैंडविच मैंने आपको सुंदर कलर का दिखाना था ना, जितनी लाइट है उसी में गुजारा चलाना पड़ रहा है। आज मैं आपको क्या ही बताऊं कि मैंने कैसे कैसे करके ये सैंडविच जो है आपके लिए तैयार किया है। पर आप प्लीज़ रेसिपी को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। पसंद ना आए तो कमेंट करके बता भी दीजिएगा, लेकिन रिस्पॉन्स ज़रूर दीजिएगा और सब्सक्राइब अगर हो सके तो ज़रूर करें। देखिए कितना अच्छा सैंडविच है, मेरे तो देख के मुँह में पानी आ रहा है। अब इसी तरह मुझे मम्मी ने दूसरा सैंडविच भी सेक के दे दिया। कुल मिला के मुझे नहीं जाने दिया कि गैस पे तो जो काम हो रहा है वही होगा। अब किसी को कैसे समझाऊं कि मैं भी तो ये व्रत का ही सैंडविच बना रही हूँ जो कि मुझको खाना है। तो चलो कोई बात नहीं, फिर मिलेंगे कल नई रेसिपी में। आप तब तक मेरी बाकी रेसिपीज़ देखते रहें।